Rahul Gandhi और इंडिया गठबंधन के नेताओं ने Navi Mumbai में रैली की, जिसमें Rahul Gandhi ने कहा, मोदी जी बस एक मुखौटा है जिसे बस काम दे दिया जाता है। सुबह उठकर ये करो, सूट पहनकर कभी समुद्र में कूद जाओ तो कभी त्रिशूल लेकर फोटोशूट करवाओ। इसके पीछे कोई और है। हिंदू धर्म में एक शक्ति होता है जिसके खिलाफ हम लोग लड़ रहे हैं। हम लोग मोदी के खिलाफ या किसी राजनीतिक पार्टी के खिलाफ नहीं लड़ रहे, हम लोग एक शक्ति से लड़ रहे हैं जो मास्क के पीछे छिपा है। इसी शक्ति शब्द का गलत मतलब निकालकर मोदी जी Rahul Gandhi के खिलाफ बयानबाजी कर रहे थे। फिर Rahul Gandhi ने ट्वीट कर मोदी को समझाया, शक्ति मतलब power, यानी गलत power जिसका इस्तेमाल आप कर रहे हैं। तब मोदी जी समझे, वरना गलत अफवाह फिर से फैलाने लगते मोदी जी। Rahul Gandhi ने अपने ट्वीट में आगे बोले, मुंबई से आज हिंदुस्तान की आवाज़ निकली है। देश को बांटने का मंसूबा रखने वाली शक्ति इंडिया की शक्ति को कभी हरा नहीं सकती। नरेंद्र मोदी एक नकारात्मक शक्ति का मुखौटा है, वही शक्ति जिसने हिंदुस्तान की संस्थाओं को गुलाम बना लिया है, वही शक्ति जो भारत के किसान, मजदूर, Yuva, महिला, गरीब और छोटे उद्योगों को निचोड़कर सब कुछ अपने चंद अरबपति मित्रों पर लुटा देना चाहती है। वही शक्ति जो देश में आज भ्रष्टाचार की मोनोपोली है। अब इस शक्ति को करारा जवाब देने का वक्त है और यह आपकी, हमारी, सबकी जिम्मेदारी है। मोहब्बत के इस देश में एक बार फिर नफरत हारेगी, इंडिया जीतेगा। इस रैली में बेरोजगारी, किसान, मजदूर, गरीबी, अग्निवीर योजना और अन्य चीज़ों में Rahul Gandhi ने भाषण दिए। आगे क्या कहा Rahul Gandhi ने, आप खुद सुनिए।
2014 में कि मुझे 4000 किलोमीटर कन्याकुमारी से कश्मीर चलना पड़ेगा, मैं ऐसी बात सोच भी नहीं सकता था। ये यात्रा शांत हो जाए, ये यात्रा हमें क्यों करनी पड़ी? क्योंकि देश का जो कम्युनिकेशन का सिस्टम है, चाहे वो मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, वो आज देश के हाथ में नहीं है। जनता के जो मुद्दे हैं बेरोजगारी, हिंसा, नफरत, महँगाई, किसानों के मुद्दे, अग्निवीर के मुद्दे, जवानों के मुद्दे, वो मुद्दे आपको मीडिया में नहीं दिखाई देंगे। तो हमने ये यात्रा करनी पड़ी क्योंकि और कोई चारा नहीं था। देश के ध्यान को पकड़ने के लिए विपक्ष को 4000 किलोमीटर, और सिर्फ राहुल गांधी नहीं चला, ये गलतफहमी में मत रहिए कि ये राहुल गांधी चला है, सब पार्टियों के, सब विपक्ष के पार्टियों के लोग चले, सब नेता आए, हिंदुस्तान का पूरा विपक्ष इन यात्राओं में शामिल हुआ। शरद पवार जी आए, उद्धव जी आए, तेजस्वी आए। सोशल मीडिया में भी आप गलतफहमी में मत रहिए। किसी ने कहा कि सोशल मीडिया एक रास्ता है, सोशल मीडिया रास्ता नहीं है, उस पर भी कंट्रोल है। अमेरि-, अमेरिका की कंपनियों पर दबाव है। तो काफी डिस्कशन होता है कि हम बीजेपी से लड़ रहे हैं। लोग सोचते हैं कि हम सब एक राजनीतिक दल के खिलाफ लड़ रहे हैं। देश भी सोचता है कि ये जो नेता स्टेज पे बैठे हैं अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से हैं, ये एक राजनीतिक पार्टी से लड़ रहे हैं। ये सच नहीं है, ये गलत है। हम राजनीतिक पार्टी से नहीं लड़ रहे हैं। और ये समझने की जरूरत है, हिंदुस्तान के युवाओं को यह बात समझनी होगी। कोई और कहता है ये सब लोग एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं, नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ रहे हैं। नहीं, हम एक व्यक्ति के खिलाफ भी नहीं लड़ रहे हैं।
ना हम बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं, ना हम एक व्यक्ति के खिलाफ लड़ रहे हैं। एक व्यक्ति को चेहरा बनाकर ऊपर डाल रखा है। हिंदू धर्म में शक्ति शब्द होता है। हम शक्ति से लड़ रहे हैं, एक शक्ति से लड़ रहे हैं। अब सवाल उठता है, वो शक्ति क्या है? जैसे किसी ने यहाँ कहा, राजा की आत्मा ईवीएम में है। सही है, सही है, राजा की आत्मा ईवीएम में है, हिंदुस्तान की हर संस्था में है, ईडी में है, सीबीआई में है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में है। एक वरिष्ठ नेता, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, इसी प्रदेश के एक वरिष्ठ नेता कांग्रेस पार्टी को छोड़ते हैं और रो के कहते हैं, मेरी माँ से रो के कहते हैं कि सोनिया जी मुझे शर्म आ रही है, मेरे में इन लोगों से, इस शक्ति से डरने, लड़ने की हिम्मत नहीं है, मैं जेल नहीं जाना चाहता हूँ। और ये एक नहीं है, ऐसे हज़ारों लोग डराए गए हैं। क्या आप सोचते हो शिवसेना के लोग, एनसी के लोग ऐसे ही चले गए? नहीं, जिस शक्ति के मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने उनका गला पकड़कर उनको बीजेपी को ओर किया है और वो सब डर के गए हैं। चार हज़ार किलोमीटर चला, उसके बाद छह हज़ार किलोमीटर मणिपुर से महाराष्ट्र, मुंबई, धारावी।
क्या मैंने देखा, क्या सुना, मैं आपको समझा नहीं सकता, शब्दों में नहीं बता सकता मैं आपको। बोल रहा हूं तो बात याद आई, मेरे पास एक युवा आता है, जीप पर कूदता है, सिक्योरिटी वाले उसको मारते हैं, दबा कर मारते हैं, तब भी वो आता है, हाथ पकड़ता है, आंख में आंसू, मुझे कहता है राहुल जी मैंने तीन साल हर रोज सुबह रनिंग की, पुलअप्स की, पुशअप की, दंड बैठक, सब कुछ मैंने किया। मेरे दिल में देशभक्ति थी। मैंने, मैं चाहता था कि मैं लद्दाख में जाकर, ठंड में जाकर, ठंड में कांपूं, देश के दुश्मनों के सामने कांपूं, और एक दिन अगर मौका बने तो उनकी गोली भी खाऊं। यह मैंने सोचा था। राहुल जी अग्निवीर लागू कर दिया। मेरे देश ने मुझे धोखा दिया है। नहीं, तुम्हारे देश ने तुम्हें धोखा नहीं दिया, तुम्हारी सेना ने तुम्हें धोखा नहीं दिया, उसी शक्ति ने तुम्हें धोखा दिया है। नरेंद्र मोदी भाइयों और बहनों सिर्फ मास्क है, मुखौटा है। जैसे ये बॉलीवुड के एक्टर हैं उनको रोल दिया गया है कि भैया आज सुबह आपको यह करना है, कल आपको यह बोलना है, परसों आप ये करोगे, सुबह उठ के समुद्र के नीचे जाओ, चलो सी प्लेन में उड़ो। छप्पन इंच की छाती, छाती नहीं है, खोखला व्यक्ति है। धारावी को देखिए आप।